जी ट्वेंटी समिट में अलग अलग देशों के अलग अलग हेड्स हमारे देश में आज सबका बहुत अच्छे तरीके से स्वागत किया गया, लेकिन इसके बीच में एक हमारे पनौती चिचा हैं, उनको फोमो फील होने लग गया। उन्होंने कहा कि भैया सबका यहां पर मित्रों स्वागत किया जा रहा है, मेरा स्वागत कब करोगे? लेकिन भैया इस चिचा को कौन समझाए, होस्ट का स्वागत नहीं करा जाता है। लेकिन भैया समझ कभी आएगी नहीं, तो इनकी अपनी पार्टी के लोगों ने एक स्वागत समारोह किया इनकी अपने पार्टी के हेडक्वार्टर्स के अंदर। इनको बुलाया गया, खूब गाजे बाजे वहां पर बजाए गए, इनके ऊपर पुष्प वर्षा भी करी गई। लेकिन प्रॉब्लम की बात यह है कि ये सब चीजें तब करी गई जब हमारे देश के जवान शहीद हो रहे थे। जी हां, बड़ी बात इससे यह है कि भैया इसके बारे में अभी तक भी हमारे छप्पन इंच चचा ने एक ट्वीट नहीं करा है। हमारे देश की मीडिया के जो बड़े बड़े एंकर्स हैं वो इसके लेकर एक भी सवाल नहीं पूछ रहे हैं कि आखिरकार हमारे देश के प्रधानमंत्री जश्न क्यों मना रहे थे जिस टाइम पर हमारे देश के जवान शहीद हो रहे थे। खैर, मैं आपको दिखाना चाहता हूं सबसे पहले कुछ तस्वीर आपकी स्क्रीन के ऊपर। एक कर्नल मनप्रीत सिंह है, दूसरे आपको नजर आएंगे मेजर आशीष डी और डीएसपी हुमायूं भट्ट। ये तीनों ही कल अनंतनाग में शहीद हुए हैं और अभी तक भी चड्डीधारी चिंटों के गैंग में उनके जो व्हाट्सएप ग्रुप होते हैं, इनफैक्ट जिस पे मैं एडेड हूं, उस पे एक बार भी अनंतनाग का जिक्र नहीं किया जा रहा। इनकी चड्डी पूरी तरीके से गीली और पीली हो चुकी है। अब आपको दिखाना चाहता हूं फिर से आपकी स्क्रीन के ऊपर अनंतनाग का एक नजारा और नई दिल्ली का एक नजारा। इसके बाद भी अगर भक्तों तुम्हारे को शर्म नहीं आती ना, तो तुमसे ज्यादा बेगैरत, तुमसे ज्यादा घटिया, तुमसे ज्यादा लीच और लीचड़ कोई इंसान नहीं हो सकता। आगे अपनी स्क्रीन पर आपको दिखाना चाहूंगा एक टाइमलाइन। कुछ भक्त ऐसे भी हैं जो इसके बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन कह रहे हैं कि भैया स्वागत समारोह तो पहले ही हो गया था, शहादत यहां पर बाद में। अबे झूठो, अपने स्क्रीन पर जरा देखो, आपको दिखाता हूं। जनरल वीके सिंह किसी और का ट्वीट नहीं है, सरकार का एक बंदा है, इसने ट्वीट करके शहादत की इंफॉर्मेशन इन्होंने दी है और टाइम लिखा है नीचे सात बज के बारह मिनट, शाम का ये टाइम है। और स्वागत समारोह का देख लो जरा एक बार, बीजेपी के अपने Twitter हैंडल पे लाइव चल रहा था, सात बयालीस की ये बात है। मोदी जी के ऊपर पुष्प वर्षाएं करी जा रही थी। तो ये कहना पूरी तरीके से झूठ और फरेबी है कि मोदी जी को पता ही नहीं था कि हमारे देश के जवान शहीद हो गए। अब आगे बढ़ना चाहता हूं और इस स्वागत समारोह की जरा आपको एक झलकी दिखाना चाहता हूं। किस बात का स्वागत समारोह किया जा रहा है भैया? ये तो ऐसा ही हो गया कि आप एग्जाम देने गए और आप उसके बाद ये एक्सपेक्ट कर रहे हो कि एग्जाम देने के बाद रिजल्ट आने से पहले आपके घर में आपकी तारीफें हो जाएं, आपका स्वागत किया जाए बहुत बड़े तरीके से। अभी आपने एग्जाम दिया है, रिजल्ट तो कम से कम आने दो। देखिए इस वीडियो को। को देखते टाइम यार मेरे दिमाग में भी यही सवाल आ रहा था कि आखिरकार कोई आदमी इतना ज्यादा बेशर्म कैसे हो सकता है कि हमारे देश में जवान जब शहीद हो रहे हो तो वो अपने गले में मालाएं पहन रहा हो, अपने ऊपर पुष्प वर्षा करा रहा हो। अगर सच में कोई देशभक्त हो ना तो उसी टाइम पर वहीं रुक जाए, वापस वहां से घर चला जाए, या फिर अगर ऐसी जगह पर हो तो लोगों को रोक दे ऐसा कुछ करने से। लेकिन भैया ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला यहाँ पे। अब ये पुष्प वर्षा वाली तो वीडियो देख ही ली थी हमने, लेकिन एक और वीडियो आपको दिखाना चाहता हूं आपकी स्क्रीन के ऊपर, जहां पर modi जी को यहाँ पर सारे के सारे मिनिस्टर जो हैं वो एक गुलाब का फूल दे रहे हैं। अबे भैया रोज डे चल रहा है क्या यहाँ पर? वैलेंटाइंस डे आने वाला है क्या यहाँ पर? मतलब हमारे देश के जवान शहीद हो रहे हैं और डिफेंस मिनिस्टर हमारे देश के प्रधानमंत्री को गुलाब पकड़ा रहे हैं। ये किस लेवल की बेशर्मी चल रही है यहाँ पे? इसी साथ आगे बढ़ना चाहूंगा और जरा हेडलाइंस आपको दिखाना चाहूंगा जहां पर modi जी को पूरी तरीके से रोस्ट किया गया है। The telegraph की हेडलाइंस है what is modi celebrating, और नीचे तीन खबरें हैं, जरा अपनी स्क्रीन पर देख लीजिए गौर से जूम करके। SI shot dead by sniper in Manipur, दूसरी खबर है ऑफिसर्स किल्ड इन कश्मीर, और तीसरी एक और बीच में खबर है MeitY group guns for army. ये तीनों खबर और इनके बीच में modi जी की सेलिब्रेशन वाली तस्वीरें हैं और ऊपर हेडलाइन है आखिरकार किस चीज के लिए सेलिब्रेट कर रहे हैं नरेंद्र modi. अब जैसा मैंने आपको बताया कि हमारे देश के प्रधानमंत्री ने इस चीज के ऊपर अभी तक भी एक ट्वीट नहीं करा है, जो कि अपने आप में काफी बड़ी बेशर्मी है। लेकिन ऐसा नहीं कि उनके पास टाइम नहीं है, उनके पास टाइम है क्योंकि उन्होंने भाषणबाजियां शुरू कर दी हैं। भाई साहब जो है मध्य प्रदेश पहुंच गए हैं जहां पर थोड़े टाइम में इलेक्शन होने वाला है और स्क्रीन पर देखिए वहां पर इंडिया अलायंस के ऊपर निशाना साधा जा रहा है कि भाई ये तो सनातन धर्म को ये कर देंगे वो कर देंगे, लेकिन देश के जवानों की शहादत पे चुप तक नहीं निकल रही यहाँ पे। अब जहां पर हमारे छप्पन इंच वाले चाय वाले कका तो कुछ बोल नहीं रहे हैं, मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि आखिरकार इंडिया अलायंस की तरफ से क्या स्टेटमेंट निकल कर आया। अपनी स्क्रीन पर देखिए, अनंतनाग में पाकिस्तान ने आतंकी हमला किया है, कुछ दिन पहले भारत ने पाकिस्तान से मैच खेला था, अब अगर कोई मैच होता है तो हम उसका विरोध करेंगे। प्रियंका चतुर्वेदी हैं जो कि शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट की एक बड़ी नेता है और उनका ये बयान सामने निकल करके आया। लेकिन अभी भी चाय वाले चीचा ने कुछ नहीं बोला है। जैसा अभी भी अगला मैच यहां पर प्लान कर रहा है बैठ के, कैसे उसके मीडिया राइट्स बेचेंगे, कैसे पैसे और मलाई खाएंगे, टप्पू की प्लानिंग चल रही है। अब जहां पर ये न्यूज बहुत ज्यादा ट्रेंड कर रही है, इसके साथ अगली न्यूज की तरफ भी आपका ध्यान लेकर जाना चाहता हूं। यहां पर मैं बात करना चाहता हूं godimedia के बारे में। और भैया पिछवाड़ा जो है सूज के यहां पर लाल हो चुका है पूरी तरीके से। मैं ऐसी लैंग्वेज इसलिए यूज कर रहा हूं क्योंकि यार यही सच्चाई है, इन लोगों के साथ इस टाइम पर यही हो रहा है। सुधीर चौधरी के ऊपर एफआईआर हुई थी, सुधीर चौधरी इस टाइम पर इधर उधर दुबका फिर रहा है। इनफैक्ट सुधीर चौधरी के जो वीडियोस थे, क्लिपिंग्स थी, उसको भी पूरी तरीके से डिलीट कर दिया गया है। अब जो है एक नई भसूड़ी पड़ चुकी है। कल इंडिया अलायंस ने अपने तरफ से ये बोला है कि जो godimedia के बहुत सारे एंकर्स हैं, नफरत फैलाते हैं, उनका अब इंडिया अलायंस पूरी तरीके से बॉयकॉट करने का काम करेगा, उनकी डिबेट्स में, उनके शोज में नहीं जाएगा। अब ये न्यूज सामने आने के बाद godimedia के एंकर्स जो हैं वो भी काफी ज्यादा हरकत में आ चुके हैं। और सबसे पहले यहां पर यू टर्न के लिए सामने आई है हमारी अंजना दीदी। अंजना दीदी का एक वीडियो सामने आया जो कि सोशल मीडिया पे वायरल भी हो रहा है, जहां पर वो godimedia को एक्सपोज कर रही हैं और अपने आप को बचाने के लिए कुछ और अपने आसपास के जो गोदी पत्रकार हैं उनको पूरी तरीके से डुबो रही हैं। जरा देखो क्या हो रहा है यहां पे।
बात को स्वीकारती हूं कि कुछ जर्नलिस्ट्स ने इररिपेयरेबल डैमेज किया है, अपने तौर तरीकों से झुकते झुकते वो रेंगते हुए नजर आए। लेकिन इसके बावजूद मुझे लगता है कि आम लोग और टेलीविजन या प्रिंट मीडिया का जो आज भी महत्व है वो इतना इंपॉर्टेंट है। और इसीलिए मैं कह रही हूं कि आप लोग यहां पर हैं, मौसम खराब है, पेटी बांध के रहिए, लेकिन टिके रहिए। मैं इस बात को
तो भाई एक तरफ तो ट्वीट और जितनी वीडियोस हैं उसको डिलीट कर दिया गया सुधीर चौधरी की, यहां पर यू टर्न मार लिया गया। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं आज तक वालों की तरफ से अंजना दीदी भी यू टर्न लेती हुई नजर आ रही है। इंडिया अलायंस से modi तो काफी ज्यादा इस टाइम पर परेशान है, लेकिन modi से भी ज्यादा परेशान कौन है आप बताओ कमेंट सेक्शन में। इसी साथ आगे बढ़ना चाहूंगा और एक और खबर आपको दिखाना चाहूंगा, ये भी सोशल मीडिया पे काफी वायरल हो रही है। अट्ठारह सितंबर से बाईस सितंबर तक पार्लियामेंट का स्पेशल सेशन यहां पर बुलाया गया था और बहुत बड़ा इसके अराउंड बस बनाया गया था कि भाई वन नेशन वन इलेक्शन हो सकता है, या फिर कोई नई चीज यहां पर modi जी ला सकते हैं, या फिर इलेक्शन जल्दी यहां पर modi जी करा सकते हैं। खोदा पहाड़ निकला जैसा, जी हां, कुछ भी नहीं यहां पर निकला है, क्योंकि सरकार ने एक यहां पर डॉक्यूमेंट जारी करा है जिसमें उन्होंने बताया कि आखिरकार किन चीजों के ऊपर चर्चा होने वाली है और वहां पर वन नेशन वन इलेक्शन या फिर इलेक्शन पहले कराने की कहीं पर भी चर्चा नजर नहीं आ रही है। छप्पन इंच भाई साहब जो है पूरी तरीके से पानी पानी हो गए। अपने स्क्रीन पर देखिए किस चीज के ऊपर चर्चा करी जाएगी। द एडवोकेट्स बिल के ऊपर चर्चा करी जाएगी, the press and registration of periodicals bill के ऊपर यहां पर चर्चा करी जाएगी। इसके अलावा चर्चा में यहां पर होगा the post office bill, the chief election commissioner and other election commissioners bill. अब इन चारों चीजों में से ले दे के जो काम की है वो चीफ इलेक्शन और इलेक्शन कमिश्नर वाला बिल है। लेकिन भैया ये तो हम लोग पहले ही समझ चुके थे, क्योंकि modi सरकार ने पहले ही इलेक्शन कमिश्नर और चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर अपना ढीठपना दिखा दिया था सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के भी बावजूद। इसी साथ आगे बढ़ना चाहूंगा और एक और सोशल मीडिया की ट्रेंडिंग खबर आपको दिखाना चाहूंगा। इनफैक्ट आपको मिलाना चाहूंगा यहां पर चीचा स्कूल ऑफ डिग्री के सबसे पहले स्टूडेंट से। जी हाँ, चीचा स्कूल ऑफ डिग्री मतलब जहां पर फेक डिग्री बनानी सिखाई जाती है, उसी इंस्टीट्यूशन का एक स्टूडेंट निकल करके सामने आया है, नाम है इसका ravi sutanjani. जी हाँ, ये आदमी जो है modi सरकार का बहुत बड़ा प्रशंसक है और वक्त बेवक्त अपनी राय दिखाता है और ये बताता है कि भाई modi सरकार कितने अच्छे अच्छे काम कर रहे हैं। कुछ ट्वीट्स जरा मैं इसके आपके दिखाता हूं, उसके बाद आपको बताऊंगा कि इसने कितना बड़ा स्कैम किया है। इसका स्कैम देख के फर्जी डिग्री वाले चीचा का भी सर में दर्द हो जाएगा। अपनी स्क्रीन पर पहले ट्वीट को देखो। Apple is expected to sell made in India iPhone at launch today for the first time. What an incredible news for India and our manufacturing ambitions. More to come. एक और देखो अपनी स्क्रीन के ऊपर, the brand ambassador of Bharat, Prime Minister Modi's go to person, maybe India's next PM question mark, incredible journey of doctor S Jaishankar. आपको साफ नजर आ जाएगा कि ये आदमी सरकार का कितना बड़ा चमचा है। अब जरा इस आदमी की क्वालिफिकेशंस देखो आपकी स्क्रीन के ऊपर और इसका सीवी एक बार देख लो। ये आदमी अपने आप को कहता है कि ये बहुत बड़ा फाइनेंस इन्फ्लुएंसर है और ये कहता है कि इसने पढ़ाई कर रखी है एमडीआई गुड़गांव से, एचईसी पेरिस से Indian Institution of Information Technology Allahabad, यानी कि ट्रिपल आईटी इलाहाबाद का भी इसने यहां पर नाम लिखा है। अब इसने सिर्फ लिंक्डइन के ऊपर ऐसा सब कुछ नहीं लिखा है, बल्कि ट्वीट्स के रिप्लाई में भी ये कॉन्फिडेंस दिखाता है इस चीज के ऊपर कि हाँ भैया इसने सच में ये पढ़ाइयां कर रखी है। लेकिन सच्चाई क्या अपने स्क्रीन पर अब यहां पर देख लो, इस आदमी ने आईआईआईटी से नहीं बल्कि आईटीआई मिर्जापुर से पढ़ाई कर रखी है और वायरमैन की इसने यहां पर ट्रेनिंग एक ले रखी है, इसका सर्टिफिकेट यहां पर मिला है, जहां पर 2014 से 2016 के बीच में इसने आईटीआई से ये सर्टिफिकेट हासिल किया है। इनफैक्ट फिर से इसका सीवी आपको एक बार दिखाना चाहूंगा आपकी स्क्रीन के ऊपर। इसने ये लिखा हुआ है कि भाई इसने काम किया हुआ है जार में, ओयो में, जोमैटो में, लेकिन ये भी है पूरी तरीके से झूठ एक बहुत बड़ा। इसने काम तो किया था जोमैटो में, लेकिन काम करने की ड्यूरेशन को भी इसने यहां पर गलत बताया हुआ है। इनफैक्ट इसने दो साल लिखा हुआ है, लेकिन पता यह चला है कि दो महीनों में ही इसको फायर कर दिया गया था, क्योंकि इस झंडू बाम को काम करना ही नहीं आता था। अब ये सब आपको सुन के लगेगा कि ये छोटी मोटी सी बात है, कोई बात नहीं, हो जाता है, लेकिन छोटी मोटी बात नहीं, क्योंकि ये सब इंफॉर्मेशन शेयर करके ये आम आदमी से, आम लोगों से Twitter के ऊपर उनसे पच्चीस हजार रुपए पर आवर कंसल्टेशन फीस चार्ज कर रहा था। आपकी स्क्रीन पर एक स्क्रीनशॉट नजर आएगा, स्टार्टअप कंसल्टेशन के पच्चीस हजार ले रहा था पर आवर के, ये ऑल अबाउट पर्सनल फाइनेंस के ग्यारह हजार रुपए ले रहा था, क्रेडिट कार्ड कंसल्टेंसी के ये ढाई हजार रुपए ले रहा था, और स्टार्टअप और मार्केटिंग कंसल्टिंग के ये पांच हजार रुपए चार्ज कर रहा था अपने फर्जी डिग्रीज के बेसिस के ऊपर। इनफैक्ट इससे भी बड़ी जानकारी आपको दूं, इस आदमी को नरेंद्र मोदी जी स्वयं फॉलो करने का काम करते हैं। अपने स्क्रीन पर देखो, मोदी जी इसको फॉलो कर रहे हैं, और सिर्फ फॉलो ही नहीं बल्कि इसको कोट ट्वीट करके इसको जवाब तक भी देते हैं नरेंद्र मोदी जी। मोदी जी ऐसे स्कैमस्टर्स से क्यों बात कर रहे हैं मुझे समझ में नहीं आ रहा, लेकिन स्क्रीन पर अपने ट्वीट को देख लो। I like how you have brought out the rising popularity of UPI. I laud my fellow Indians for embracing digital payments. They've shown remarkable acceptability to tech and innovation. मतलब यहां पर एक अप्रिसिएशन ट्वीट करा जा रहा है, लेकिन पहले बैकग्राउंड चेक तो कर लो चीचा। इसके अलावा आपको एक और ट्वीट दिखाना चाहता हूं। ये एक ऐसे अकाउंट का ट्वीट है जो स्वयं एक मोदी प्रशंसक है और वो भी यहां पर ravi sutanjani की ऐसी तैसी करने में लगा हुआ है, वो भी इसको गलियाने का काम कर रहा है। अब ये हमने पहली बार नहीं देखा है, हमने थोड़े दिन पहले भी देखा था कि गोदी पत्रकार सुधीर चौधरी जो हैं उनको इंडिया अलायंस के लोग तो गरियाने का काम कर रहे हैं, साथ में स्मृति ईरानी भी उनको गरिया रही हैं। वहीं पर हम देख रहे हैं कि जो चिन्फ्लुएंसर्स हैं, यानी कि चड्डी इन्फ्लुएंसर्स हैं, उनको भी दोनों तरफ से लाते पड़ती हुई यहां पर नजर आ रही हैं। इसी इंफॉर्मेशन के साथ इस वीडियो को यही खत्म करना चाहूंगा। अब आपका क्या रिएक्शन है इन सारी खबरों के ऊपर नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ। अपनी भड़ास को पूरी तरीके से निकाल डालो। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक का बटन दबा के, Subscribe का बटन दबा के बेल आइकन को जरूर दबाओ। godimedia के मुंह पर तमाचा मारना है तो 10 मिलियन पहुंचना पड़ेगा और ये काम सिर्फ आप लोग ही कर सकते हो और आपके अंदर भैया इससे भी ज्यादा बड़ी ताकत है। तो सोच क्या रहे हो, दबाओ Subscribe का बटन और बेल आइकन। मैं आपसे मुलाकात करूंगा इस चैनल के अगले वीडियो में।